Hello friends, welcome back to my channel, it's me Kaveri Bora. आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ Chinese blue drama advance PFL episode 18। चलिए वीडियो स्टार्ट करती हूँ। स्टार्टिंग में हमें दिखाई जाते हैं जियाओ याओ और युआन चोंग को, जहाँ जियाओ याओ युआन चोंग के सेलफोन पर मैसेज देख रहे होते हैं। जहाँ युआन आरयू ने मैसेज किया हुआ था कि बड़े भाई मुझे आपको एक गर्लफ्रेंड से परिचय कराना है, उसका नाम है वेंग शुएंग, वो एक मॉडल है, मैं कल आपसे उसके साथ मिलाने जाऊंगा। जिया याओ मैसेज पढ़ने के बाद युआन चांग के बारे में सोचता है कि उसने कहा था कि वो उस लड़की को नहीं जानता, लेकिन वो पहले से ही एक दूसरे को बधाई दे चुकी है। क्या एक पखंडी बचा हुआ कुबड़ा है? उतने में एक कॉल आते हैं और जिया याओ उसे फोन देता है। जब युआन जोंग कॉल पर बात कर रहे होते हैं तभी जिया याओ सोचते हैं उसके पास मुझसे दूर जाने के लिए, छिपाने के लिए क्या है। ऐसे सोचकर जिया याओ सूप पर बहुत ज़्यादा नमक डाल देते हैं और फिर अपने जगह पर आकर बैठ जाते हैं। उतने में वहाँ युआन जोंग आते हैं और वो जिया याओ के हरकत को पकड़ लेता है। फिर दोनों साथ डिनर कर रहे होते हैं। तभी जिया याओ सूप नहीं पीता और मजे से खाना खा रहा होता है और मन ही मन स्माइल करते रहते हैं। जब युआन चोंग वही सूप पीते हैं तभी जिया याओ कहता है, सूप जो तुमने बनाया है यह बहुत नमकीन है, क्या तुम अत्यधिक नमक खाकर मरने से नहीं डरते? तभी युआन चोंग कुछ नहीं कहता और स्माइल करते हैं। फिर जिया याओ कहता है, तुम खाना बनाते समय ध्यान नहीं देते हो और अब भी हंस रहे हो। जब कोई तुमसे कॉल करता है तब तुम पागल हो जाते हो। देखो इसके वजह से सूप खाने का लायक ही नहीं रहा, क्या करते रहते हो? तभी युआन चोंग कुछ नहीं कहता। फिर जिया याओ थोड़ा सा सूप पीते हैं और तभी जिया याओ को पता चल जाता है कि सूप नमकीन नहीं है। तभी जिया याओ सोचते हैं यो कैसे नमकीन नहीं है। फिर युआन जोंग को कहता है, सूप का स्वाद ऐसा लगा जैसे वो पक चुके हैं। फिर स्क्रीन चेंज होते हैं और जिया याओ बेड पर गेम खेल रहे होते हैं। उतने में युआन जोंग को वेंग शुएंग कॉल करती है। तभी जिया याओ युआन जोंग को फोन देते हैं। अब युआन जोंग वेंग शुएंग के साथ बात कर रहे होते हैं। तभी जिया याओ नाराज होकर सोचते हैं, उसने मुझसे ज़्यादा उस लड़की पर ध्यान दिया, फिर जिया याओ युआन जोंग को बात करते समय डिस्टर्ब देने के लिए कोशिश करता है। हमें अगले दिन का स्क्रीन दिखाई जाते हैं जहां जिया याओ युआन जोंग के ऑफिस पर जाते हैं। तभी वो देखता है वेंग शुएंग के साथ युआन जोंग बात कर रहे होते हैं। तभी जिया याओ सोचते हैं इतने कम समय में वो दोनों एक दूसरे के बहुत करीब आ रहा है। ऐसे सोचने के बाद जिया याओ अंदर जाकर उन लोगों के साथ बैठ जाते हैं और युआन जोंग से लैपटॉप लेकर कहता है, बस तुम लोगों के बीच बातचीत जारी रखो और मुझे कोई आपत्ति नहीं है, मैं यहाँ इंटरनेट का उपयोग करने के लिए ही हूँ। तभी वेंग शुएंग युआन जोंग को एक फाइल दिखाकर कहता है कि देखिए, यह एक बिजनेस टॉक शो है, भले ही यह एक मेजर सेलिब्रिटी प्रोग्राम नहीं है, लेकिन यह बहुत पॉपुलर है। तभी जिया याओ वेंग शुएंग से पूछते हैं, क्या मैं तुम्हारे शो के बारे में कुछ बोल सकता हूँ? तभी वेंग शुएंग उसे एक फाइल देते हैं और वो फाइल देखकर जिया याओ सोचते हैं यह सिर्फ कुछ बेहतरीन वेबसाइट होस्टिंग है, इसमें कौन सी बड़ी बात है। हमारी कंपनी ने प्रसिद्ध रेडियो शो में भाग लिया है। कुछ भद्दे कार्यक्रम की बहाना लेकर युआन जोंग के करीब आने की कोशिश कर रहा है, उसके पास और कुछ काम नहीं है। तभी युआन जोंग उस शो के लिए मान जाते हैं। एक्चुअली गाइस, एक इंटरव्यू के बारे में उन लोगों के बीच बात होते हैं। जिया याओ वेंग शुएंग को कहता है किसी भी ऑडियंस ने वास्तव में इस कार्यक्रम पर ध्यान नहीं दिया है, इसीलिए यह कार्यक्रम की मार्केटिंग पावर बहुत कम है। वेंग शुएंग कहती है मार्केटिंग पावर गिर गया है, इसीलिए युआन जोंग को इंटरव्यू के दौरान उनकी सामग्री के बारे में उल्लेख करना जरूरी है।
फिर जिया याओ वेंग शुएंग को कहता है,
लेकिन यह अननेसेसरी टाइम वेस्ट करने वाला ही काम है। तभी युआन जोंग कहता है मैं अभी अपने कंपनी का मार्केटिंग बिजनेस पर काम कर रहा हूँ, जब मुझे समय मिलेगा तब मैं इस पर विचार करूँगा। तभी जिया याओ सोचते हैं तुम बस यहाँ से चले जाओ। वेंग शुएंग कहती है युआन आर्यू ने बस मुझे फोन किया और मेरी तारीफ करती रही। उसने कहा कि यह मेरी जीत के कारण नहीं है कि वो आपको अभी भी भाभी भाभी नहीं देगी। उतने में जिया याओ बात को बदलने की कोशिश करके युआन जोंग को पूछता है क्या तुम्हारी कंपनी नए प्रशिक्षु को भर्ती करने जा रही है? युआन जोंग कहता है हाँ, अगले महीने के 15 तारीख को हम भर्ती शुरू कर दूंगी। फिर वेंग स्वेंग युआन जोंग को कहती है, मैंने उससे यहाँ तक कह दिया कि इसका मुझसे कोई लेना देना नहीं है। यह सब इसीलिए है क्योंकि आप एक बड़े भाई के रूप में उसकी इतनी देखभाल करती है। फिर जिया याओ युआन जोंग को उसके बात पर ध्यान नहीं देने के लिए ट्रेनिंग के बारे में कहता है। ऐसे ही जिया याओ वेंग शुएंग के बात पर ध्यान नहीं देने के लिए युआन जोंग को ट्रेनिंग के बारे में कुछ सवाल करते रहते हैं। फिर अगले स्क्रीन पर दिखाए जाते हैं वेंग शुएंग और एक लड़की को, जहां युआन जोंग के कंपनी में एक इंटरव्यू लेने के लिए रिपोर्टर भेजने के बाद को लेकर वेंग शुएंग दूसरी लड़की से रिक्वेस्ट कर रही होती है, ताकि वेंग शुएंग युआन जोंग के साथ टाइम स्पेंड कर सके। फिर दिखाए जाते हैं जिया याओ को, वो ऑफिस पर आराम से बैठकर कुछ सोच रहा होता है। तभी एक स्टाफ उससे पूछते हैं, तुम्हारे साथ कुछ हुआ है क्या? जिया कहता है, बस खुद को सलाह दे रहा हूँ। स्टाफ कहता है, तुम्हारे जैसे असाधारण व्यक्ति को ऐसा करने की आवश्यकता है। जिया कहता है, क्या तुम कह रही हो कि मैं वास्तव में असाधारण हूँ? हाँ, मैं किसी के भावनाओं के बारे में जानने की कोशिश कर रहा हूँ। फिर जिया याओ उस स्टाफ को कुछ इमरजेंसी काम है ऐसे कहकर वहां से चले जाते हैं। फिर जिया याओ एक मैनेजर से मिलता है और जिया याओ उस मैनेजर को कहता है कि बॉडीगार्ड्स कंपनी में इंटरव्यू लेने के लिए आप रिपोर्टर्स को भेजिए, और वो मैनेजर जिया याओ के बात को मान लेता है। Actually guys, Jia Yao bodyguards company में इंटरव्यू लेने के लिए इसीलिए रिपोर्टर्स को बुलाया था ताकि वेंग शुएंग अपने कंपनी से रिपोर्टर के साथ ना आए, क्योंकि वेंग शुएंग युआन जोंग के करीब आने के लिए ही ये रिपोर्टर का बहाना बना रहा था। फिर हमें अगले स्क्रीन पर दिखाए जाते हैं ट्रेनिंग का स्क्रीन, जहां युआन जोंग सभी बॉडीगार्ड्स को ट्रेनिंग के बारे में कुछ कह रहा होता है। उतने में वहां टीवी स्टेशन से रिपोर्टर आते हैं और बॉडीगार्ड्स कंपनी के बारे में इंटरव्यू लेने के लिए स्टार्ट कर देता है, और ये सब वेंग शुएंग देखकर बहुत गुस्सा हो जाते हैं और वो वही फाइल डस्टबिन में फेंक कर वहां से चले जाते हैं। फिर अगले स्क्रीन पर दिखाए जाते हैं युआन आर्यू को, जो जिया याओ के ऑफिस के बाहर जिया याओ को मिलने के लिए इंतजार में खड़े होते हैं और ऑफिस पर जाते हुए लोगों को जिया याओ के बारे में पूछते हैं। फिर ऑफिस के अंदर जिया याओ को दिखाए जाते हैं जो बैठकर अपने काम कर रहे होते हैं। तभी एक स्टाफ आते हैं और जिया याओ को कहता है, एक सुंदर लड़की बाहर तुम्हें ढूंढ रही है।
लेकिन जियाओ याओ उस बातों को ध्यान नहीं देता और वो अपने काम कर रहे होते हैं। फिर दो व्यक्ति आते हैं और जियाओ याओ को एक ही बात कहता है कि तुम्हें एक सुंदर लड़की बाहर मिलने के लिए रुके हुए हैं। तभी जियाओ याओ युआन आरयू से मिलने के लिए नहीं जाना चाहते हुए भी जाना पड़ता है और यहीं पर एपिसोड खत्म हो जाते हैं। फ्रेंड्स, मेरे चैनल को Subscribe कर दीजिए एंड वीडियो को Like कर दीजिए। Thank you for watching my video. Bye bye.